Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो Directorate of Education GNCT of Delhi की तरफ से 15 नवंबर 2021 के लिए ईवीएस की वर्कशीट है। Worksheet number 109B class three के लिए वर्कशीट है। यहाँ सभी स्टूडेंट अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने टीचर का नाम लिखेंगे। नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। प्यारे बच्चों, हम अपने शरीर की रक्षा के लिए कपड़े पहनते हैं। कपड़े हमें गर्मी, सर्दी, बारिश, हवा और कीड़ों के काटने से सुरक्षित रखते हैं। सर्दियों में जब बहुत ठंड होती है तो हम शरीर को गर्म रखने के लिए ऊनी कपड़े पहनते हैं और गर्मियों में सूती वस्त्र हमें गर्मी से राहत देते हैं। तो कपड़े हमारे शरीर को ढकने के साथ साथ हमारे सौंदर्य को भी बढ़ाते हैं। तो आज हम इन्हीं वस्त्रों के बारे में चर्चा करेंगे। बच्चों, विभिन्न प्रकार के कपड़ों के चित्र नीचे दिए गए हैं। इन्हें पहचान कर इनके नाम पूरे करिए और अपनी कॉपी में लिखिए। तो देखो, ये हमें चित्र दिए गए हैं कपड़ों के, हमें इनको पहचानना है और इनके नामों को पूरा करना है। तो ये क्या होता है? फ्रॉक, ये जैकेट, ये पैंट, ये दस्ताना, ये रेन बूट, ये स्कार्फ। तो स्कार्फ आप ऐसे लिख लेना, ठीक है, स्कार्फ। ये शर्ट, ये है स्वेटर, ये है रेनकोट और ये क्या है? मोज़े, ठीक है। तो इस तरीके से हमें इनको पहचानना है और इनके नाम जो है कॉपी में लिखने हैं। आगे देखते हैं बच्चों, अलग-अलग मौसम में विभिन्न प्रकार के वस्त्र पहने जाते हैं। तो ऊपर दिए गए वस्त्रों के चित्रों को उनके पहने जाने वाले मौसम के अनुसार छांट कर नीचे दी गई तालिका में भरिए एवं अपनी कॉपी में भी लिखिए। तो देखते हैं, ये जो ऊपर चित्र दिए गए हैं इनको हमें अलग-अलग मौसम के हिसाब से जिस जिस मौसम में हम जो जो वस्त्र पहनते हैं उसको हमें इस तालिका में लिखना है। तो देखो, गर्मी में पहने जाने वाले वस्त्र जो हैं वो क्या-क्या है। एक तो फ्रॉक हो गया, दूसरा शर्ट हो गया। ये हमें ऑप्शंस जो ऊपर दिए गए हैं उनमें से छांट कर लिखने हैं। इसके अलावा वैसे और भी बहुत तरह के वस्त्र होते हैं, लेकिन ये हमें यहाँ से देखकर लिखने हैं। दूसरे, सर्दी में पहने जाने वाले वस्त्र कौन-कौन से हो गए? जैकेट हो गया, दस्ताना हो गया। बारिश में पहने जाने वाले रेन बूट और रेन कोट, ठीक है। अब एक एक्टिविटी करेंगे सभी बच्चे घर पे। घर में उपलब्ध कागज़ों की सहायता से अपना मनपसंद वस्त्र पेपर फोल्डिंग यानी कि ओरिगामी क्राफ्ट की सहायता से बनाइए और अपने अध्यापक या अध्यापिका के साथ उसको शेयर कीजिए। आपका जो मनपसंद वस्त्र है, जैसे ये इस तरीके से कर, बनाकर दिखाया गया है, तो आप उसको पेपर फोल्डिंग की सहायता से बनाएंगे, ठीक है। आपके घर में जो भी कागज़ उपलब्ध है उनकी मदद लेंगे और पेपर फोल्डिंग की मदद से अपना जो मनपसंद वस्त्र है उसको आप बनाएंगे।
और अभिभावकों के लिए सुझाव रहेगा कि बच्चों को विभिन्न प्रकार के वस्त्रों से परिचित कराइए, जैसे कि सूती वस्त्र, टेरिकोट, नायलॉन, लिनन इत्यादि। और उपरोक्त गतिविधि में, इस वाली गतिविधि में आप उनकी सहायता कीजिए। आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।